हाय एवरीवन, आज की पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं कि West Bengal Civil Service के बारे में। मैंने पहले एक वीडियो था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ पे सारे डिटेल्स आपको दे दिया गया है कि ये एग्ज़ाम होता क्या है। मैं यहाँ पे एक्चुअली पर्टिकुलर बात करने वाली हूँ कि इसमें सिलेबस क्या होते हैं, एग्ज़ाम के Pattern क्या होते हैं, ये मैं पूरा डिटेल में इसके बारे में बात करूँगी। चलिए इसके बारे से स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। मैं आज यहाँ पे एग्जाम जो Pattern पूरा डिटेल्स में ये है कि यहाँ पे आपको मैंने पहले भी बोला है कि ये एग्जाम प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में तीन पार्ट में ये डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। पहला जो पार्ट है उसको प्रीलिम्स कहते हैं। इसे अगर आप क्वालिफाई करते हो तो आप मेंस में जाओगे, अगर आप मेंस क्वालिफाई करते हो तो ही आप प्ले इंटरव्यू में आप बैठ सकते हो, और इंटरव्यू जब क्वालिफाई होते हो तो आपको सर्विस मिल जाएगा। तो प्रीलिम्स में क्या-क्या पेपर है, आपको कितने मार्क्स इसमें स्कोर करना है, मैं सारे डिटेल्स में बात करने वाली हूँ। प्रीलिम्स जो पहला स्टेज होता है उसमें आपको ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं जो अढ़ाई घंटा का पेपर होगा। यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही पेपर है जिसमें आपको मल्टी चॉइस क्वेश्चन मिलता है, लाइक एक क्वेश्चन का आपका चार ऑप्शन होगा, उसमें से आप कोई एक सेलेक्ट करते हैं। तो ये टोटल 200 मार्क्स का आपको मिलने वाला है। यहाँ पे देखिए डिस्ट्रीब्यूशन किया हुआ है कि इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन जो आपका 25 मार्क्स का होता है, जनरल साइंस आपका 25 मार्क्स का होता है, करंट जो नेशनल करंट अफेयर और इंटरनेशनल करंट अफेयर मिला के आपका 25 मार्क्स का आता है, हिस्ट्री ज्योग्राफी फिर 25 25 आता है, फिर India polity and economics 25 marks का आता है, इंडियन नेशनल मूवमेंट जो हिस्ट्री का मॉडर्न पार्ट में आता है इसे 20 मार्क्स का आएगा, 25 मार्क्स का। फिर जनरल मेंटेलिटी एबिलिटी मतलब क्या होता है, ये जो होता है वो लॉजिकल रीजनिंग टाइप का कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो आपका 25 मार्क्स का होगा। ये आप अगर क्वालिफाई करते हो, जैसे अगर आप 200 में आप 120 या 130, आपका अगर सेफ साइड स्कोर करना है तो 150 अगर आप स्कोर करते हो तो आप क्वालिफाई होगे मेंस के लिए। देखिए हर एक जो क्वेश्चन है ना, ये आपको बोल देता है कि आपका जो 200 मार्क्स का होगा, टोटल आपका यहाँ पे 200 क्वेश्चन है जिसको आपको कंप्लीट करना है अढ़ाई घंटे के अंदर। अगर आप मार्क्स ऑब्टेन करते हो तो आपका नाम आ जाएगा मेंस के लिए। तो इसका नेक्स्ट स्टेज जो होता है आफ्टर ये प्रीलिम्स कंप्लीट होने के बाद three month, three to four month approx लगता है, उसके बाद आपका मेंस का एग्जाम होता है। मेंस में क्या है कि मेंस का जो पेपर होता है यहाँ पे नॉर्मल आपको यहाँ पे जो पेपर्स होंगे, पहला पेपर जो होगा वो आपका इंग्लिश बंगाली, हिंदी, उर्दू, नेपाली, संस्कृत, जैसे आपका रीजनल लैंग्वेज हो, जो आपका मदर टंग जिसे हम लोग कहते हैं, वो ऐसे टाइप का होता है। तीन घंटे का पेपर होगा। ध्यान रखना है कि इसका पेपर टू में इंग्लिश होता है, सबके लिए इंग्लिश कंपलसरी रहेंगे। ये भी ऐसे टाइप में होते हैं और तीन घंटे का होता है। पेपर थ्री में जनरल स्टडी वन होता है, पेपर फोर में जनरल स्टडी टू होता है। ये जो होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, जैसे आपने प्रीलिम्स में एग्जाम दिया उसी टाइप में आपका ये एग्जाम होगा। ये भी तीन तीन घंटे का आपका पेपर रहता है। नेक्स्ट है पेपर फाइव में और पेपर सिक्स में जो होता है वो पेपर फाइव में इंडियन कॉन्स्टिट्यूट एंड इकोनॉमिक्स के बारे में होता है और सिक्स में आपका वही सेम रीजनिंग याद करिए जो प्रीलिम्स में आपने दिए थे, उसी का थोड़ा यहाँ पे पूरा पेपर आएगा, ऑब्जेक्टिव पेपर होंगे और ये भी तीन घंटे का ही रहता है। जो ग्रुप ए और ग्रुप बी देना चाहते हैं उनको ऑल सिक्स कंपलसरी पेपर आपको देना होगा और साथ में आपको एक आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट भी होगा जिसका दो पेपर है। और जो ग्रुप सी और ग्रुप डी में जाना चाहते हैं तो उनको सिर्फ कंपलसरी पेपर देना, जैसे ये जो सिक्स पेपर है बस यही देना है, उनको कोई ऑप्शनल पेपर नहीं देना है। बट अगर आप ए और बी ग्रुप में जाना चाहते हो तो आपको ऑप्शनल पेपर आपका देना होगा, वो आपके हिसाब से आप कौन सा ऑप्शनल अपना चॉइस कर सकते हो। नेक्स्ट है कि आपका ऑप्शनल पेपर क्या क्या होगा, जैसे आप ग्रुप ए या ग्रुप बी में जाना चाहते हो तो ऑप्शनल पेपर यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो। टोटल आपका यहाँ पे ऑप्शनल पेपर 400 का होता है, पेपर वन 200, पेपर टू 200 का आपको मिलेगा। ये भी सेम एक एक पेपर आपका तीन घंटे कर का होगा और ये एसे टाइप होता है। तो यहाँ पे देखिए इतने सारे ऑप्शनल पेपर है, आप जो चाहे वो चॉइस कर सकते हो, कोई भी एक ऑप्शनल पेपर आपका रहेगा, चाहे आप हिंदी लो, अकाउंटेंसी लो, ज्योग्राफी लो, हिस्ट्री लो, जियोलॉजी, केमिस्ट्री, जो आपको अच्छा लगे, जो आपके लिए अच्छा रहे पढ़ने के लिए, वो आप यहाँ पे चॉइस कर सकते हो। नेक्स्ट है कि आप जैसे ही मेंस कंप्लीट करते हो, मेंस क्वालिफाई कर लेते हो, पूरा मार्क्स अच्छा स्कोर हो जाता है, तो आपको इंटरव्यू राउंड में जाना है, जिसे हम लोग पर्सनालिटी टेस्ट भी कहते हैं। तो पर्सनालिटी टेस्ट में क्या होता है, जो ग्रुप ए और ग्रुप बी में जो सर्विस करना चाहते हैं उनको टोटल 200 मार्क्स का इंटरव्यू होता है। आपको 200 में 150 या 100 आपको क्वालिफाई, मिनिमम 90 के ऊपर आपको स्कोर करना है तभी आप क्वालिफाई होते हो। तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि आप कितने स्कोर कर रहे हो, बस इंटरव्यू अच्छे से देना। नेक्स्ट है ग्रुप सी में आपको 150 मार्क्स का होता है, ग्रुप डी में आपको 100 मार्क्स का पर्सनालिटी टेस्ट होता है। जब आप इसे स्कोर अच्छा करते हो, अच्छा आपका स्कोर हो जाता है, तो आपको सर्विस के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेटर आ जाता है। अब तो मैंने एग्जाम Pattern आपको बता दिया कि एग्जाम Pattern में होता क्या है, एग्जाम में क्या-क्या आपको पढ़ना है, क्या-क्या एग्जाम होता है, क्या सब्जेक्ट्स है। अब मैं उस सब्जेक्ट्स का डिटेल में सिलेबस बताने वाली हूँ कि प्रीलिम्स में आपको क्या-क्या पढ़ना है। प्रीलिम्स के जो पेपर मैंने बताया था 200 मार्क्स का, उसमें आपको क्या-क्या ध्यान रखना है सिलेबस के ऊपर।
तो सिलेबस में क्या है प्रीलिम्स का कि ये 2022 का सिलेबस मैं आपको दिखा दे रही हूँ करंट वाले। ये जो सिलेबस में आपको English comprehension, synonym, antonyms, idiom phrase, vocabulary test, phrasal verb, ये आप इसे पढ़ सकते हो। इवन इसके बुक्स भी मिलते हैं जो आप अमेज़न से या फिर फ्लिपकार्ट या फिर आप कहीं से आउटसाइड भी ले सकते हो। ये आप यहाँ से पढ़ाई करें। फिर जनरल साइंस आप पढ़ सकते हैं। जनरल साइंस आपको ध्यान से पढ़ना है। जनरल साइंस आपको मिनिमम टेन तक का तो जनरल साइंस आपको ध्यान रखना है सिक्स टू टेन। फिर हिस्ट्री करना है, ज्योग्राफी है और इंडियन पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स है, जनरल मेंटेलिटी एबिलिटी टेस्ट है। तो जनरल मेंटेलिटी एबिलिटी टेस्ट जो होता है उसका भी एक पतला सा बुक आते हैं, आप उसे अगर सॉल्व करते हो मिनिमम दो मंथ भी अच्छे से सॉल्व करते हो ना, तो आप इसे 25 में 23, 24 स्कोर कर लोगे। बाकी है हिस्ट्री ज्योग्राफी को आपको ध्यान से अच्छे से पढ़ना है। नेक्स्ट है मेंस के, अब तो ये प्रीलिम्स का एग्जाम का सिलेबस मैंने बता दिया। अब मेंस एग्जाम के सिलेबस में आपको बताने वाली हूँ। मेंस एग्जाम के सिलेबस जो पेपर वन है, जैसे बंगाली, जिनके सेकेंड लैंग्वेज बंगाली है, हिंदी है, उर्दू है, नेपाली है, जिसे मदर टंग भी कहते हैं, उसमें क्या क्या आएंगे आपको पेपर में? Letter writing, report writing, précis writing, comprehension and translation from English to Hindi, Bengali. जैसे अगर इंग्लिश में दिया रहेगा आपको उसे हिंदी, बंगाली, उर्दू, नेपाली, संतली में चेंज करना है। सेम पेपर टू में इंग्लिश होगा, सेम चीज ही है। आपको इसमें क्या करना है कि जो बंगाली, हिंदी, उर्दू, नेपाली सब में रहेगा उसे आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। जनरल स्टडी वन जो पेपर थ्री कहते हैं, इसमें इंडियन हिस्ट्री आता है और ज्योग्राफी ऑफ इंडिया आता है। तो ज्योग्राफी में बेसिकली वेस्ट बंगाल का ज्योग्राफी ज़्यादा यहाँ पे रेफरेंस करता है, क्योंकि अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो इंडियन ज्योग्राफी पढ़ो और वेस्ट बंगाल ज्योग्राफी पे ज़्यादा ध्यान आपको देना पड़ेगा। पेपर जो फोर है उसमें जनरल स्टडी टू है, यहाँ पे आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी एडवांस जो अभी करंट चल रहा है उस पर ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है इन्वायरमेंट पढ़ना है, बायोडाइवर्सिटी, ओजोन लेयर क्या है इसके के बारे में, और करंट अफेयर रिलेटेड आपको नॉलेज रखना है। पेपर जो फाइव है इसमें आपको कॉन्स्टिट्यूट मतलब जो आपका पॉलिटी है और इकोनॉमिक्स पे ध्यान देना है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आता है, सेंट्रल स्टेट रिलेशन आते हैं और इकोनॉमिक्स, इंडियन इकोनॉमिक्स में रिजर्व बैंक, सेंट्रल बैंक का कमीशन फी, फिशियल पॉलिसी क्या होता है, मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता है, इस पे आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट है जो पेपर सिक्स है, जो रीजनिंग होता है टेस्ट, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इसका एक पतला बुक मिलता है, उसको भी अगर अच्छे से सॉल्व करते हो तो आप इसमें क्वालिफाई हो जाओगे। तो इसमें भी क्या है, लॉजिकल डिस्ट्रक्शन, उसी बुक्स के अंदर आपको ये सारे चैप्टर्स भी मिल जाएंगे। अच्छे से इसे प्रैक्टिस करोगे, कंटिन्यू आप करते हो तीन चार बार इसे, तो आप आराम से इस पर क्वालिफाई हो जाओगे।
नेक्स्ट, इतने तो मैंने सारा डिटेल्स आपको बता दिया। अगर आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो, zero to placement one step more closer. यहाँ पे आपको job update, internship, free courses के बारे में बताया जाता है। अगर वीडियो आप लोग को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई और रिलेटेड चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.